हेलो मेरे प्यारे बच्चो तो आज हम करने वाले हैं the most important subject वो है social science सारे बच्चे परिशान हो रहे थे social science का मैं important question बता दो social science का model paper करवा दो sample paper करवा दो तो ये है बच्चो आप लोगों का social science का बहुत ही demanded video ठीक है तो देखिए ये दो part में रहेगा पहला part जो मैं अभी करवा रही हूँ ये है English medium का जी हाँ थोड़ा अच्छे से सुन लेजी ये है English medium का Hindi medium का just इसके कुछ देर बाद आने वाला है तो मैं आपको बता दू सिर्फ और सिर्फ ये questions करके चले जाओगे तो आप 100% easily आप 60% score कर लोगे 60% 50 से 60% easily score कर लोगे और इसके साथ अगर आपने मेरे दिये हुए important question भी कर लिए और जैसा जैसा मैंने अपने चैनल में करवाया है important question series उसको कर लिया आपने previous year question paper कर लिया आपने तो आपके तो 95 plus कहीं नहीं गए बच्चे तो इसलिए ये मैंने blueprint भी आपको show कर दिया है देखिए कुछ बच्चों को शायद blueprint नहीं मिल रहा होगा हाला कि मेरे website में है blueprint बट फिर भी मैंने इसको एक बर फिर से बताना बहुत ज़रूरी समझा क्योंकि आपको इसी तरीके से प्रिपेर करना है chapter wise कितने marks के कौन से chapter में वेटेज है इस तरीके से आप इसको तयार करेंगे ठीक है तो इसको आप अच्छे से देख लीजिए जो इंग्लिश मीडियम वारे मेरे प्यारे बच्चे हैं जो बहुत ही ज़ादा परेशान हो रहे थे और जो हिंदी मीडियम वाले वो बिलकुल निराशना हो इसके ज़स्ट बाद हिंदी मीडियम का भी वीडियो आने वाला है तो देखे सबसे पहरे तो मैं बोलना चाहूंगी मेरे इस वीडियो को आप जितना जादा लाइक करोगे जितना जादा मुझे इसमें लाइक दिखता जाएगा वैसे ही मैं एक नेक्स सीरीज लेकर आऊंगी जो कि जस्ट आपके एक्जाम से कुछ दिन पहले कर रहेगा ज लेकिन वो मैं तभी करूंगी जब मैं आप लोग के रिस्पॉंस अच्छे देखूंगी जब आप लोग मेरे इस वीडियो को बहुत सारा लाइक दोगे और बहुत सारा शेयर करोगे और मुझे दिखे हैं कि हाँ जल्दी जल्दी सब्सक्राइबर बढ़ रहा है मेरे चैन कोशन पेपर शुरू करते देखिए हैं मॉडल कोशन सोशल साइंस के सारे सब्जेक के मैंने अपलोड कर दिये हिंदी का इंगलिश का और संस्कृत का आप जाके मेरे चैनल में देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट जाकर जरूर देखिएगा इसकी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है आप प्लेलिस्ट में चेक कर लेजिएगा सैंपल पेपर सॉलुशन करके आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिये हुए हैं और एक बार फिर से बोलना चाहूंगी आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं सिर्फ वीडियो देखे आप रख देते हैं बच्चे आपके एक लाल बटन हिट करने से हमको इतनी प्रणा मिलती है इसलिए हम चाहते हैं कि आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे इंपॉर्टन वीडियो आप से कभी न मिस हो क् अगर आप सब्सक्राइब करे रहोगे और सब्सक्राइब करकर अगर बेल नोटिफिकेशन को क्लिक करके रखोगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा बच्चे और बाद में आप बस मुझे पूछते रहते हो कि इसका सैंपल पेपर कहा है उसका सैंपल पेपर कहा है त तो चलिए, अब हम objective type question कर लेते हैं, इसी तरीके से आपका question paper आएगा, पहले objective questions रहेंगे, तो देखिए इसमें objective questions साथ में answer भी दिख रहा होगा, इसको आपको prepare करना है, बहुत ही बहुत ही बहुत ही जादा important है, मैं बार बार जोड दे रही हूँ, बहुत important बच्चे एक भी question इसमें से छूटना ने चाहिए आपका, सारे questions को आपको बहुत अच्छे से prepare करना है, उसके बाद आपको पूछा जाता है, fill in the blanks, तो देखिए, fill in the blanks में मैंने बाजू में answer दिया हुआ है, इन fill in the blanks को आपको बहुत अच्छे से prepare करना है, ये भी बहुत ही जादा important fill in the blank इसके बाद आपको next मिलेगा matching, यानि की match the, मतलब matching करना है आपको, तो इसके भी answer नीचे दिये हुए है, और ये भी बहुत बहुत important matching है, देखिए, 2-3 set बनाया हुआ है matching का, और ये मैंने अपने मन से नहीं दिया हुआ, ये important जारी किया गया, cg board के तरफ से ही, वहां से ही मैं दे रही हूँ, अब true false देखिए, ये जो true false है, true false भी आपसे पूछा जाता है, तो true false को भी आपको बहुत अच्छे से prepare कर लेना है, उसके बाद आपको one mark question पूछे जाते हैं, very short answer type question, one mark question पूछे जाते हैं, तो उसमें देखिए, आपको इतने सारे question दिये गया है, इसक प्रैक्टिस हम exam से कुछ दिन पहले जरूर करेंगे, मैं बिलकुल आप लोगों के लिए live ले कर आऊंगी, अब हम आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे, देखो two marks वाले question में, जो की short answer type question होते हैं, इसमें भी मैंने जो important questions दिये हैं, मतलब जो answers मैंने इसमें बनाए है, ये आप इसको बहुत अच्छे से prepare करोगे, कुछ बच्चोवा question होता है कि मैं इसको पढ़ेंगे तो हमको कितने number मिल जाएंगे, अरे भाई आप पढ़ो तो, आप पढ़ो, आपको जो दिया जा रहा है, आप उसको पढ़ते नहीं हो, बस question करते रहते हो, आप पहले पढ़ो, जो questions आपको मिल रहे हैं, उसको by heart याद करो, आप sample paper करो, आप previous year paper करो, आप important questions करो, सब मेरे website में available है, सारी चीज़े मेरे YouTube channel में available है, इतना कुछ हम आपके लिए कर रहे हैं, तो आप क्या हमारे लिए इतना नहीं कर सकते, बस एक like और एक subscribe की ही तो बात करते हैं, तो एक like कर दीजिए जल्दी से, और subscribe नहीं किया है, तो subscribe जरूर कीजिए, उसके बाद देखिए, तीन marks के question आते हैं, तो तीन marks के question में आपको थोड़ा बड़ा लिखना होता है, ठीक, तो इस तरीके से देखिए, तीन marks के questions में answer के साथ हमने लिखा हुआ है, ये सारे questions को आपको करना बहुत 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 जरूरी है, मैं बार बार इसी को बोल रही हूँ, क्योंकि ये सारे questions आप छोड़के जा ही नहीं सकते exam में, इनको करना ही करना है, क्योंकि इसमें साथ डैम शी और आपके questions आने वाले हैं, इसलिए आप देखिए, फोर marks के question, त्री marks के बाद फोर marks के question पूछे जाते हैं आपसे, तो देखिए, इसमें सबसे पहले तो आपको ये वाला question करना है, फिर आपको ये करना है, उसके बाद आपको ये देखिए, ये question करना है, ठीक है, उसके बाद ये वाला करना है, फिर ये वाला, तो कुल मिला के ये सारे question आपके बहुत important, मैं बार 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 कह रही हूं यह सारे important questions है बच्चो और यह जो four marks के five marks के answer होते है इसको आपको थोड़ा ज्यादा लंबा लिखना होता है बड़ा लिखना होता है तो इसको point wise लिखेंगे आपको बहुत अच्छे से number मिलेंगे देखें full form याद कर लिजेगा difference between इसमें बहुत important है उसके बाद हम धीरे धीरे करके next question series में बढ़ रहे हैं देखें यह सारे four marks के questions थे तो यह सारे questions आपको करना ही करना है मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहती हूं अगर आपको इसको detail में समझना है तो मैंने पहले ही sample paper को वीडियो में एक एक question के साथ समझा चुकी हूँ अगर आपको वो videos देखने हैं तो आप playlist में जाके देख सकते हैं आप channel में enter कीजिएगा वहाँ पर आपको सबसे पहले उपर menu मिलता है फिर videos मिलते हैं मतलब home मिलता है फिर video मिलता है फिर playlist मिलता है तो आप playlist में जाके एक-एक playlist को ज़रूर चेक कीजिए बच्चे class 10th English लिखा हुआ मिलेगा आपको class 10th sample paper solution लिखा हुआ मिलेगा आपको ऐसे करके examination notification मिलेगा आपको आपको exam tips मिलेगा तो ये सारे चीज़े आप जाके click कर करके देखे उसमें सारे videos आपके लिए बहुत important है तो आपको हर चीज़ के लिए मुझे telegram में message करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी next है आपको five mark से question पूछे जाएंगे लेकिन फिर भी अगर आपको कोई doubt रहता तो आप instagram में मुझे पूछेंगे तो मैं तूरंत आपको उसमें answer करती हूँ इसलिए मुझे instagram में भी follow कर लेजी और जो बच्चे मुझे telegram में message करना चाहते हो telegram में follow कर लेजी यानि telegram channel join कर लेजे रोज शाम को वहाँ पे मैं discussion करती हूँ बच्चों से एक घंटे के लिए तो वहाँ पे भी आप मुझे से live discussion कर सकते हैं इसलिए telegram और instagram को ज़रूर join कर लेजे सारे link description दिये हुए है इस का pdf आपको इस sample paper का pdf आपको मेरे website में मिल जाएगा कैसे आपको download करना है वह मैं last में बताती हूँ तो आप last तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा यही मैं आपको कैना चाहती हूँ आप देखिए आपको ये five marks के questions है five marks के questions आपको थोड़े लंबे लिखने होते हैं बड़े लिखने होते हैं ठीक है तो ये आपका five marks का question ही last question नहीं रहता है इसके बाद six number का question भी पूछा जाता है आपसे तो देखिए ये है आपके six marks का question तो six marks का question आपका last होता है और इसमें सिर्फ तीन चारी question मुश्कल से एक दो ही question पूछे जाते हैं और इसको आपको बहुत ही अच्छा खासा लंबा लिखना होता है जैसे कि आप ऐसे लिख रहे हो तो इस तरीके से आपको six marks के answers लिखने हैं देखिए आप थोड़ा ध्यान से देखिए इसमें देखिए important question तीन चारी है इनको तो करके ही जाना जैसे function of Indian parliament ठीक है उसके बाद है voting under six heading मतलब process of voting क्या है यह सब तो आपको assignment में भी पूछे जा चुके हैं फिर preamble of constitution का importance बताईए उसके बाद election commission की functions बताईए इसारे बहुत important question है Prime Minister को कौन appoint करता है किस तरीके से Prime Minister appoint होते हैं उसके बाद voters क्यों बहुत सारे voters voting के लिए नहीं जाते हैं तो यह सारे जो questions है उनको आपको अच्छे से करना है तो आपको मैं एक बाद बता दूँ कि आपको यह सारे questions तो अच्छे से करना ही करना है साथ में अगर आपको वाक्वे में 95 score करना है तो आपको sample paper के solution तो करने ही करने है आपको तीन साल के previous year के question करने है आपको important question करने है जो कि मेरे channel में बताया गया है और मेरे website में आपको हर एक चीज़ का PDF मिल जाएगा आप जाके download कीजिए अपने mobile में ही रखिए print out निकालने की भी ज़रुत नहीं है आप mobile से ही पढ़ाई कीजिए आपका पैसा भी बचेगा आपका time भी बचेगा जहां भी आप जाएंगे mobile तो आपके साथ ही रहता है आप easily अच्छे से पढ़ से और example paper का video लाऊंगी solution के साथ जो कि CG board के द्वारा ही जारी किया गया है प्लस मैं आने वाले समय में आपका हर एक subject का फिर से important question with solution करवाने वाली हूँ जो the most important questions है वो ठीक है प्लस exam से पहले-पहले आपको और एक जो sample paper है उसको भी मैं करवाऊंगी इसलिए बच्चों मैं बार-बार कह रही है मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो जरूर से subscribe कर लीजे क्योंकि ऐसे important videos आपसे छूटना नहीं चाहिए अगर आप subscribe नहीं करोगे तो आपको चैनल के notification videos में आपको notification नहीं मिलेगा इसलिए चैनल को subscribe करके bell गंटी को बजाकर all notification दबाना बहुत जरूरी है तभी आपको मेरे सारे videos के notification मिलेंगे और मैं नहीं चाहती कि इतने important videos आपसे छूट जाए इसलिए मेरी ये request है कि आप चैनल को subscribe जरूर कीजिए bell icon को जरूर दबाईए अगर video अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए और अपने सारे दोस्तों को share कर दीजिए आप लोग से बहुत एक important बात और कहना चाहती हूँ आप लोग playlist में जाके सारे videos को जरूर देखा कीजिए बच्चे क्योंकि playlist बनी हुई है हर एक चीज की important question answer सब कुछ की playlist बनी हुई है आप उसको जाके एक बार जरूर चेक कीजिए चैनल में जाया कीजिए आप चैनल में जाने के बाद home मिलेगा, video मिलेगा और फिर playlist मिलेगा तो playlist में enter करके, click करके आप जाएए वहाँ पर एक एक चीज जाके देखिए description में भी सारे playlist के link दे दिये गे हैं उसमें आपको हर एक चीज, important चीजे मिल जाएगी जो की आपको ज़रूरत है जो की video आपने अभी तक नहीं देखिए आप ज़रूर जाके देखिए चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि website से इसको download करना कैसे है तो बच्चो आपको google chrome में जाके www.apnacoolschool.com type करना है तो मेरा ये website open होगा या फिर आप description में भी जाके link में click कर सकते हैं बचो आप जैसे ही मेरे website को click करेंगे आपको menu मिलेगा और menu में जैसे ही आप click करेंगे तो आपके सामने ये page open होगा, सबसे पहले आपको assignment दिखेगा, आप assignment में जैसे ही click करेंगे आपको 10, 12 के assignments सारे solution के साथ मिल जाएंगे आप यहाँ पे जाके assignment की अच्छे तयारी कर सकते हैं क्योंकि exam में assignment के question 100% आने वाले हैं उसके बाद toppers copy दी गई है toppers copy में जाके आप अपने class के topper बच्चों की copy देख सकते हैं आप जान सकते कि आपको पैसे लिखना है copy में कौन सी गलतियां नहीं कर गए हैं फिर आता है study material study material में आपको important question पहला category मिलता है, दूसरा category है important question with solution और तीसरा category है निबन दियाने की essay तो यह सारी चीजों में important चीज़र डेली हुई है, आपको अगर important essay इसे चाहिए निबन चाहिए तो उसमें जाना पड़ेगा और उसमें आपको बहुत अच्छे से PDF मिल जाएगा आप उसको डाउलोड करके याद कर लीजिए important question में आपको सारे subject के important questions मिलेंगे और important question with solution में chapter wise आपको important question दे दिये गया है next है syllabus तो syllabus में जैसे ही आप click करें 9 से लेके 11th 9 से लेके 12 तक का syllabus दिया गया है blueprint के साथ आप वहां जाके Hindi medium English medium अच्छे सा डाउलोड कर सकते हैं next है question paper जैसे आप question paper में click करेंगे यह जो category आपको बहुत important है यहाँ पर आपको sample question paper मिलते हैं previous year question paper मिलते हैं ठीक है तो बच्चो 10th के पिछले 3 साल के solution दिये हुग है और तो पिछले 2 साल के solution अभी करने लग रहे हैं रोज update हो रहे हैं बच्चे क्योंकि इसको बनने में time लगता है तो आप जाके देखिएगा रोज इसमें कुछ नहीं आपको दिख रही है उसको अगर आप क्लिक करते हैं तो आपको 10th और 12th का demo test देने का मौका मिलेगा जिसमें आपको English के lessons, unseen passage, grammar सारी चीजे available हैं जिसमें कि आप जाके test दे सकते हैं खुद का और खुद का आप evaluation कर सकते हैं खुद का मुझे कैसे inspiration मिलेगा मुझे कैसे ताकत मिलेगी और मैं कैसे अपने आपको motivate करूँ ताकि आपके लिए और अच्छे अच्छे मैं वीडियोज लाओं तो मुझे भी inspiration मिले आगे बढ़ने की प्रेड़ना मिले तो वो सिर्फ और सिर्फ आपके चैनल को सब्सक्राइब करने से ही मिलता है इसलिए आपसे request है आप चैनल को जाद जाद सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और बाजी में जो bell icon है उसको जरूर से hit कीजिए जिससे कि मुझे यह लगे कि हाँ मेरे बच्चों ने सब्सक्राइब कर लिया और उन तक मेरे वीडियो पहुच रहे है तो यह जो motivation है बच्चे यह मुझे इसकी जादा जरूरत है तभी मैं आपके लिए कुछ कर पाऊंगी अच्छा जो कि मैंने सोच रखा है इसलिए आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएए क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ दो सेकंड लगता है बच्चे यह दो सेकंड आप अपने लाइफ की इंपोर्टन दो सेकंड झाल